हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE, Madhyapradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे MADHYAPRADESH WeeklyCurrent Affairs यानी मध्यप्रदेश साप्ताहिककरंटअफेयर्स के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे 11 से 20 सितंबर के बीच में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सके हैं उनके बारे में और जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे उनके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। दोस्तों ये वीडियो आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। वीडियो में टॉप 40 क्वेश्चन लिए गए हैं जो आपके हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। दोस्तों वीडियो को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है, तो आपको इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों और परिवारजन के साथ शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। चैनल का नाम है STUDYUNIVERSE। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, बजाज अलियांज लाइफ बीमा कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? तो ये है आयुष्मान खुराना। आयुष्मान खुराना को बजाज अलियांज लाइफ बीमा कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश में एनीमिक उपचार में कौन सा जिला पहले स्थान पर है? तो ये है सागर। सागर मध्यप्रदेश में एनीमिक उपचार में पहले स्थान पर है। दोस्तों ये एनीमिक उपचार क्या होता है आपको इसके बारे में बता दें। मातृ और शिशु दर जो मृत्यु दर है उसे कम करने में एनीमिक उपचार कहा जाता है। दोस्तों बात करते हैं इसमें दूसरे स्थान पर कौन सा जिला है, तो विदिशा है और तीसरे स्थान पर इंदौर है। बात आइए सागर की, तो आइए आपको मैप में इसकी लोकेशन और कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में चर्चा करें। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है मध्यप्रदेश के मैप में सागर जिले की। बात करते हैं इसके इंपोर्टेंट फैक्ट की, तो पहला है भारत का हृदय कहा जाता है। मध्यप्रदेश की प्रथम विश्वविद्यालय डॉक्टर हरीश सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में ही स्थित है। सती प्रथा का प्रथम उल्लेख एरण जो सागर में है यहीं पर देखने को मिलता है। नापतौल प्रशिक्षण संस्थान और स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स की स्थापना भी सागर में ही की गई है। मध्यप्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य यह भी सागर में ही स्थित है। ओमान की सहायता से बीना तहसील में ऑयल रिफाइनरी लगाई गई है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट थे सागर के, आपको याद रखना है। इन्हीं से दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, international clean air day for blue sky कब मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 7 सितंबर को। International clean air day for blue sky ये दिवस मनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें इसकी शुरुआत हाल ही में यानी 2020 से ही की गई है। यूएन के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है लॉकडाउन में बहुत एनवायरनमेंट क्लीन हुआ है और इसी को लेकर international clean air day for blue sky 7 सितंबर को डे मनाया गया है। 2020 से इसकी शुरुआत की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 में आयोजित क्वाड का मिलन समारोह कौन सा देश में आयोजित किया जाएगा? तो यह भारत। भारत में क्वाड का मिलन समारोह का आयोजन किया जाएगा। अब ये दोस्तों क्वाड ग्रुप है क्या, आपको इसके बारे में बता दें तो इसमें कुल चार देश हैं जिनके नाम है भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएसए। ये चार देश मिलकर क्वाड ग्रुप को बनाते हैं। दोस्तों इसका पूरा फॉर्म अगर बात की जाए तो बता दें क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग क्वाड का फुल फॉर्म होता है। इसका फॉर्मेशन 2007 में वाई शिंजो आबे, जो जापान के उस टाइम के प्रधानमंत्री थे, इनके द्वारा किया गया था। तो ये आपको याद रखना है, इसका मिलन समारोह है भारत में 2020 में आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इयान बेल ने संन्यास की घोषणा की है, किस खेल से जुड़े थे? तो ये क्रिकेट के बहुत अच्छे प्लेयर थे जिन्होंने हाल ही में संन्यास की घोषणा की है। दोस्तों आपको बता दें इयान बेल इंग्लैंड से क्रिकेट खेलते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाडा एफ ए डी ए का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो यह है विकेश गुलाटी को एफ ए डी ए का नया अध्यक्ष चुना गया है। दोस्तों अब ये एफ ए डी ए है क्या, आपको इसके बारे में बता दें। इसका फुल फॉर्म होता है federation of automobile dealers association of India. ये एफ ए डी ए का फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना यानी फॉर्मेशन 1964 यानी 1964 में किया गया था और हेडक्वार्टर मुंबई में है। तो आपको इतना फाडा के बारे में याद रखना है, जिसके अध्यक्ष चुने गए हैं विकेश गुलाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत मध्यप्रदेश से किस राज्य को जोड़ा गया है? तो दोस्तों इस बार मध्यप्रदेश को दो राज्यों से जोड़ा गया है, ये है मणिपुर और नागालैंड। इन दोनों राज्यों को एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत जोड़ा गया है। दोस्तों इस जो एक भारत श्रेष्ठ भारत ये मुहिम है, इसके अंतर्गत राज्यों में एक राज्य से दूसरे राज्य की कल्चर, हेरिटेज साइट, इन सभी के साथ जोड़ा जाता है, जिससे एक दूसरे के राज्य जान पाए एक दूसरे के कल्चर के बारे में। दोस्तों बात आई है नागालैंड की, तो आपको इस मैप में नागालैंड के बारे में बताते हैं। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है नागालैंड राज्य की। नागालैंड की गठन या फॉर्मेशन 1 दिसंबर उन्नीस में किया गया था। राज्यपाल आर एन रवि है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वह नेफ्यू रियो हैं और राजधानी कोहिमा है। राज्यसभा की एक सीट और लोकसभा की एक सीट, यानी राज्यसभा और लोकसभा की एक एक सीट नागालैंड में है। तो आपको इतना नागालैंड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस जानवर को सुरक्षित रखने के लिए प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों ये है डॉल्फिन। डॉल्फिन को सुरक्षित रखने के लिए भारत सरकार के द्वारा प्रोजेक्ट डॉल्फिन लॉन्च किया गया है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है डॉल्फिन हमारा राष्ट्रीय जलीय जीव है और यह 10 साल के लिए प्रोजेक्ट डॉल्फिन लॉन्च किया गया है। दोस्तों आपको डॉल्फिन का जो साइंटिफिक नेम है उसको याद रखना है। इसके दो साइंटिफिक नेम होते हैं, पहला होता है प्लेस्टेनिस्टा और दूसरा होता है गैंगटिका सुसु। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एफ ए ओ का एशिया और प्रशांत महासागर का क्षेत्रीय सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? तो यह है पैंतीसवां पैंतीसवां एफ ए ओ का एशिया और प्रशांत महासागर का क्षेत्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया है। दोस्तों इसका आयोजन भूटान में किया गया है। एशिया और प्रशांत महासागर का आप जानती हैं कौन कौन सी कंट्री आती हैं। सबसे पहले बात करते हैं एफ ए ओ की। एफ ए ओ का फुल फॉर्म होता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इसका फॉर्मेशन यानी स्थापना 1945, 1945 में की गई थी। हेडक्वार्टर रोम इटली में है। तो आपको इतना एफ ए ओ के बारे में याद रखना है। और इसका एशिया और प्रशांत महासागर का क्षेत्रीय सम्मेलन का आयोजन भूटान में किया गया है और इसका संस्करण पैंतीसवां था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वोडाफोन आइडिया का नया नाम क्या रखा गया है? तो ये we I, we I Vodafone और आइडिया का नाम रखा गया है। वी का वोडाफोन का वी लिया गया है और आइडिया का आई, दोनों को मिलाकर वी आई किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन एस ओ के सर्वेक्षण के अनुसार साक्षरता के मामले में देश में पहला स्थान किसका है? तो यह है केरल। केरल का एन एस ओ के अनुसार साक्षरता के मामले में देश का पहला स्थान है। दोस्तों जो केरल में साक्षरता दर है वह 96 यानी छियानवे दशमलव दो प्रतिशत है और इसके बाद दूसरे स्थान पर है दिल्ली। दिल्ली की जो साक्षरता दर है वह 88.7 है। दोस्तों इसमें सबसे जो कम साक्षरता वाला जिला है वह आंध्र प्रदेश है और इसके बाद दूसरा सबसे कम साक्षरता वाला जिला उत्तर प्रदेश है। वहीं बात की जाए मध्यप्रदेश की, तो मध्यप्रदेश की साक्षरता 73.7 यानी तिहत्तर दशमलव सात प्रतिशत है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट मैंने आपको बताया एनएसओ के सर्वेक्षण के अनुसार साक्षरता के बारे में आपको याद रखना है। पहला स्थान है केरल का और अंतिम स्थान है आंध्र प्रदेश का। दोस्तों बात आई है केरल की, तो आपको मैप में इसकी लोकेशन के बारे में बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है लोकेशन केरल की। केरल का मैप भी आप देख पा रहे होंगे। केरल की स्थापना यानी फाउंडेशन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। राजधानी थिरुअनंतपुरम है। यहाँ की गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान और पिनराई विजयन मुख्यमंत्री हैं। राज्यसभा की कुल 9 सीटें हैं और लोकसभा की कुल 20 सीटें हैं केरल में। तो आपको इतना केरल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2019 में खोजी गई नई प्रजातियों की संख्या कितनी है? तो तीन सौ अड़सठ। 2009 में खोजी गई नई प्रजातियों के जीवों की संख्या तीन सौ अड़सठ है। दोस्तों आपको बता दें ये 116 जंतुओं की किस्म पहली बार देखी गई है। 2018 में तीन सौ बहत्तर नई प्रजातियां खोजी गई थी। दोस्तों ये प्रजातियां जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा खोजी गई हैं, जिसके निदेशक कैलाश चंद्र हैं। दोस्तों एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, सबसे ज्यादा प्रजातियां जो खोजी गई हैं वह तमिलनाडु में है और तमिलनाडु में एक छिपकली खोजी गई जिसका नाम अग्रवाली रखा गया है। वैज्ञानिक ईशान अग्रवाल के नाम पर इस छिपकली का नाम अग्रवाली रखा गया है, जिसे तमिलनाडु में खोजा गया है। तो आपको याद रखना है 2019 में कुल नई प्रजातियां खोजी गई हैं तीन सौ अड़सठ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गोविंद स्वरूप का निधन हुआ, ये कौन थे? तो दोस्तों ये एक वैज्ञानिक थे जिनका इक्यानवे वर्ष की उम्र में हाल ही में निधन हुआ है। दोस्तों ये वैज्ञानिक के अलावा रेडियो एस्ट्रोनॉमी भी थे, तो आपको इनके बारे में याद रखना है। ये महान व्यक्ति थे जिनका इक्यानवे वर्ष की यानी 91 की उम्र में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस यानी इंटरनेशनल लिटरेसी डे मनाया जाता है। दोस्तों 26 अक्टूबर 1966 को यूएन के द्वारा यानी अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस घोषित किया गया था। 8 सितंबर को यह मनाया जाता है और 1966 के बाद प्रतिवर्ष मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का नया चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो ये है परेश रावल, जो एक महान एक्टर हैं, इन्हें नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का नया चेयरमैन बनाया गया है। दोस्तों बात करते हैं नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा की, तो इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसठ यानी 1959 में की गई थी। डायरेक्टर सुरेश वर्मा है और चेयरमैन बनाया गया है परेश रावल को और इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। तो इतना आपको एनएसडी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किस राज्य में गृह प्रवेश कराया गया है? तो ये है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश राज्य में गरीब व्यक्तियों के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा नए घरों में गृह प्रवेश कराया गया है। दोस्तों एक दशमलव सात पांच लाख परिवारों को नए मकान वितरित किए गए हैं मध्यप्रदेश में और इनका जो प्रवेश कराया गया है वह प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा वर्चुअली कराया गया है। बात आई है मध्यप्रदेश की, तो आपको मैप में मध्यप्रदेश की लोकेशन के बारे में बता दें। दोस्तों भारत के मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश का गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को किया गया था। राज जो राजधानी है वह भोपाल है। यहाँ के जो गवर्नर हैं, हाल ही में वर्तमान राज्यपाल जो हैं वह है आनंदीबेन पटेल। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है जो भाजपा से हैं और इन जो मध्यप्रदेश में विधानमंडल की सीटें हैं वह 230 हैं, 11 राज्यसभा की सीटें हैं और लोकसभा की कुल 29 सीटें हैं मध्यप्रदेश में। तो आपको इतना एमपी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में कौन सा स्थान मिला है? क्वेश्चन है, what is the rank of India in global economic freedom index 2020? तो भारत को 2020 में 105वां यानी 105वां स्थान मिला है। दोस्तों इससे पहले 2019 में भारत को 79 यानी उनासीवां स्थान दिया गया था ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020 में। दोस्तों बात करते हैं पहला स्थान किसे दिया गया है, तो इस लिस्ट में पहला स्थान हांगकांग और सिंगापुर को दूसरा स्थान दिया गया है और भारत को 105वां स्थान मिला है। तो ये लिस्ट आपको याद रखनी है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य स्टार्टअप 2019 में सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन सा चुना गया है? Who has been chosen as a best state in the state startup 2019? तो गुजरात राज्य को राज्य स्टार्टअप 2019 में सर्वश्रेष्ठ राज्य चुना गया है। दोस्तों आपको बता दें, इसके अलावा अंडमान निकोबार को दूसरा स्थान दिया गया है और केंद्र शासित प्रदेश में पहला स्थान दिया गया है अंडमान निकोबार को। बात करते हैं दोस्तों, वाणिज्य सरल बनाने, उत्पादकता बढ़ाने, प्रौद्योगिकी उत्पादन लाभ बढ़ाने के लिए सर्वश्रेष्ठ चुना गया है गुजरात को। बात आई है गुजरात की, तो मैप में आपको इसकी लोकेशन के बारे में बता दें। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है गुजरात। गुजरात का मैप भी ब्रॉड देख कर देख पा रहे होंगे। गुजरात की स्थापना 1 मई 1960 में की गई थी। गांधीनगर यहाँ की राजधानी है, गवर्नर मुख्यमंत्री हैं। राज्यसभा की कुल 11 सीटें और लोकसभा की कुल 29 सीटें हैं गुजरात में। तो आपको इतना। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में रघुवंश प्रसाद की मृत्यु हुई, ये कौन थे? तो दोस्तों ये जाने माने राजनेता यानी पॉलिटिशियन थे, जिनकी हाल ही में चौहत्तर वर्ष की उम्र में मृत्यु हुई है। दोस्तों आपको बता दें रघुवंश प्रसाद के बारे में, इन्हें मनरेगा मैन के नाम से जाना जाता था। 1977 में पहली बार विधायक बने थे और पांच बार सांसद रह चुके हैं। ये पूर्व केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। दोस्तों इन्हें मनरेगा मैन के नाम से जाना जाता था। यह मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। जैसा कि आपको पता है मनरेगा के अंतर्गत गरीब व्यक्तियों के लिए रोजगार दिया जाता था, तो इसी को चलाने वाले या इसी को इस योजना को प्रारंभ करने वाले पहले व्यक्ति थे रघुवंश प्रसाद। तो आपको इनके बारे में याद रखना है। इनका हाल ही में निधन हुआ है चौहत्तर वर्ष की उम्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 14 सितंबर को विश्व हिंदी दिवस यानी वर्ल्ड हिंदी डे सेलिब्रेट किया जाता है। दोस्तों आपको बता दें उन्नीस सौ उनचास को देश की आधिकारिक भाषा के रूप में चयन किया गया था हिंदी का। दोस्तों आपको बता दें हिंदी भारत की ना तो राष्ट्रभाषा है, इसे सिर्फ आधिकारिक रूप से चुना गया है। अनुच्छेद 343 के तहत भाषा को अपनाया गया है। दुनिया की चौथी सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा है। दोस्तों पहला हिंदी दिवस चौदह सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को मनाया गया था और उसके बाद प्रत्येक वर्ष विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है चौदह सितंबर को। तो इतना आपको इस दिवस के बारे में याद रखना है। और आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि भारत की हिंदी राष्ट्रभाषा नहीं है, सिर्फ यह एक आधिकारिक भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक विज्ञापन मानक परिषद के बोर्ड ऑफ गवर्नर के अध्यक्ष के रूप में किसका चयन हुआ है? तो ये हैं सुभाष कामत। सुभाष कामत का विज्ञापन मानक परिषद के बोर्ड ऑफ गवर्नर के अध्यक्ष के रूप में चयन किया गया है। दोस्तों ये रोहित गुप्ता की जगह लेंगे। दोस्तों रोहित गुप्ता सोनी पिक्चर्स के अध्यक्ष थे, जिन्होंने हाल ही में पद छोड़ा है और इनकी जगह सुभाष कामत को विज्ञापन मानक परिषद के बोर्ड ऑफ गवर्नर के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। दोस्तों अब ये विज्ञापन मानक परिषद यानी एडवर्टाइजिंग स्टैंडर्ड काउंसिल क्या है, आपको इसके बारे में बता दें तो इसकी स्थापना 1950 में की गई थी। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है और इसे ए एस सी आई के नाम से जाना जाता है और हिंदी में विज्ञापन मानक परिषद के नाम से जाना जाता है, जिसका बोर्ड ऑफ गवर्नर का अध्यक्ष सुभाष कामत को चुना गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यूरोमनी अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस 2020 का एमडी हाल ही में किसे बनाया गया है, किसे दिया गया है? तो दोस्तों ये है H D F C bank. H D F C bank के एमडी को यूरोमनी अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस 2020 दिया गया है। दोस्तों अब ये एच डी एफ सी के एमडी कौन है आपको बता दें, Aditya Puri H D F C bank के एमडी हैं। बात आई है H D F C bank की तो आपको इसके बारे में बता दें, एच डी एफ सी का फुल फॉर्म होता है housing development finance corporation limited. इसका जो स्थापना है वह उन्नीस सौ चौरानवे यानी 1994 में किया गया था। फाउंडर हसमुख भाई पारिख थे। हेडक्वार्टर मुंबई में है और सीईओ शशिधर जगदीश्वरन है और एमडी हाल ही में है आदित्य पुरी। तो आपको इतना U H D F C bank के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूएस ओपन 2020 हाल ही में किसने जीता है? तो दोस्तों यह अवार्ड डोमिनिक थिएम ने जीता है जो ऑस्ट्रिया के रहने वाले हैं। इन्होंने पुरुष वर्ग में यूएस ओपन 2020 का खिताब जीता है। दोस्तों अगर वहीं बात की जाए महिला वर्ग की तो महिला वर्ग में नाओमी ओसाका जो जापान की रहने वाली हैं उन्होंने यूएस ओपन 2020 जीता है। तो आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है योशिहिदे सुगा किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं? तो दोस्तों ये जापान के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं, इनका नाम है योशिहिदे सुगा। दोस्तों आपको बता दें शिंजो आबे जिन्होंने हाल ही में रिटायरमेंट ली है प्रधानमंत्री पद से, इनकी जगह इन्हें चुना गया है जिनका नाम है योशिहिदे सुगा। बात आई है दोस्तों जापान की, तो मैप में आपको इसके बारे में बता दें। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है जापान की। जापान की राजधानी है टोक्यो, यहाँ के सम्राट हैं नारुहितो और जो हाल ही में प्रधानमंत्री बनाए गए हैं यह है योशिहिदे सुगा और जापान की मुद्रा है जापानी येन। तो आपको इतना जापान के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाल ही में राजेश कुमार को किस बैंक का कार्यकारी निदेशक चुना गया है? तो ये है वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक का राजेश कुमार को कार्यकारी निदेशक चुना गया है। दोस्तों ये आईएएस हैं हरियाणा कैडर के 1988 बैच के। बात आई है वर्ल्ड बैंक की तो आपको इसके बारे में बता दें। दोस्तों वर्ल्ड बैंक आईबीआरडी और आईडीए बैंक से मिलकर बना है। इसका मोटो होता है working for a world free of poverty. इसका फॉर्मेशन यानी स्थापना जुलाई 1944 यानी 1944 जुलाई में किया गया था। इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है। प्रेसिडेंट हैं डेविड मालपास और एमडी और सीईओ हैं अंशुला कांत। और हाल ही में यहाँ का कार्यकारी निदेशक वर्ल्ड बैंक का कार्यकारी निदेशक राजेश कुमार को भी चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देश की पहली हैप्पीनेस इंडेक्स में सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन सा है? तो मिजोरम देश की पहली हैप्पीनेस इंडेक्स में सर्वश्रेष्ठ राज्य है। दोस्तों आपको बता दें पहली भी, पहली बार भारत में हैप्पीनेस इंडेक्स राज्य की जारी की गई है, जिसमें मिजोरम ने पहला स्थान हासिल किया है। दोस्तों, मिजोरम के बाद पंजाब, अंडमान निकोबार और सबसे नीचे यानी जो अनहैप्पी राज्य है वह छत्तीसगढ़ है। छत्तीसगढ़ सबसे अनहैप्पी राज्य है देश में और सबसे ज्यादा जो हैप्पीनेस है वह मिजोरम में है। दोस्तों, पाँच मेरा पैरामीटर रखे गए थे हैप्पीनेस इंडेक्स के, वह कौन-कौन से हैं ये आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला था आय और ग्रोथ, दूसरा था पारिवारिक संबंध, तीसरा शारीरिक मानसिक सेहत, चौथा था सामाजिक मुद्दे और परोपकार और पांचवा था आध्यात्मिक जुड़ाव। तो इन सभी को लेकर हैप्पीनेस इंडेक्स जारी की गई थी देश की। दोस्तों, अगर बात की जाए वर्ल्ड में भारत का हैप्पीनेस इंडेक्स में कौन सा स्थान है, तो भारत का वर्ल्ड में एक सौ चौवालीसवां स्थान है आउट ऑफ 156, यानी एक सौ छप्पन में से एक सौ चौवालीसवां स्थान भारत को दिया गया है। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, वर्ल्ड हैप्पीनेस डे भी मनाया जाता है, जो 20 मार्च को वर्ल्ड हैप्पीनेस डे मनाया जाता है। तो दोस्तों, एक क्वेश्चन से रिलेटेड मैंने आपको इतने क्वेश्चन बता दिए हैं, आपको एग्जाम में इनमें से कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बात आई है मिजोरम की, तो आपको मैप में मिजोरम के बारे में बता दें। दोस्तों, मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है मिजोरम की। मिजोरम की स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। राजधानी आइजोल है। यहाँ के गवर्नर पी एस श्रीधरन है और मुख्यमंत्री जोरमथंगा है। तो आपको इतना मिजोरम के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फुटबॉलर की 2020 लिस्ट में किसे स्थान दिया गया है? तो यह है मेसी। मेसी को फोर्ब्स की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फुटबॉलर की लिस्ट में पहला स्थान दिया गया है। दोस्तों, इनकी कुल कमाई एक साल की 928 करोड़ रुपए बताई गई है फोर्ब्स के द्वारा। दूसरे स्थान पर रोनाल्डो हैं, जिनकी कमाई छह सौ इकसठ करोड़ रुपए प्रति साल बताई गई है। और तीसरे स्थान पर नेमार है। नेमार की कुल कमाई 707 करोड़ रुपए प्रति वर्ष बताई गई है फोर्ब्स के द्वारा। तो आपको इस लिस्ट के बारे में याद रखना है, पहला स्थान मेसी को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस ग्रह पर फॉस्फीन गैस की खोज हुई है? तो दोस्तों ये है शुक्र यानी वीनस ग्रह पर फॉस्फीन गैस की खोज की गई है। दोस्तों आपको बता दें सबसे गर्म ग्रह, सब पृथ्वी की बहन भोर का और साँझ का तारा के नाम से शुक्र को जाना जाता है। अब आज बात आई है फॉस्फीन गैस की, तो आपको बता दें यह गैस सूक्ष्मजीवी माइक्रोब्स से बनी होती है जो बिना ऑक्सीजन के भी रह सकते हैं और इसी के थ्रू यह पता लगाया गया है लगाया गया है कि शुक्र पर फॉस्फीन गैस पाई गई है जिससे यहाँ पर जीवन संभव हो सकता है। तो ये गैस शुक्र ग्रह पर खोजी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंजीनियर दिवस कब मनाया जाता है? तो इंजीनियर डे सेलिब्रेट किया जाता है 15 सितंबर को। आपको बता दें भारत रत्न मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की जयंती पर, जो एक सिविल इंजीनियर थे, इन्हीं के जन्म दिवस पर इंजीनियर दिवस मनाया जाता है और इनका जन्म 15 सितंबर को हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कपिला वात्स्यायन का निधन हुआ, ये कौन थी? तो दोस्तों ये एक महान कलाविद थी जिनका हाल ही में निधन हुआ है। इनकी उम्र इक्यानवे वर्ष थी। दोस्तों ये सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय थे, इनकी ये पत्नी थी जिनका नाम था कपिला वात्स्यायन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अन्न उत्सव की शुरुआत हाल ही में किस राज्य में हुई है? तो यह है मध्यप्रदेश। हमारे मध्यप्रदेश में अन्न उत्सव की शुरुआत हुई है। सैंतीस लाख लोगों को पांच किलो गेहूं और एक किलो चावल एक रुपए की दर से दिया जाएगा। इसी ही अन्न उत्सव का नाम दिया गया है प्रधान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह के द्वारा और इसे अन्न उत्सव की शुरुआत कहा गया है। दोस्तों एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है, सैंतीस लाख लोगों को पांच किलोग्राम गेहूं और एक किलो चावल दिया जाएगा एक रुपए की दर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत किस देश से स्पुतनिक वी नाम की कोरोना वैक्सीन लेगा? तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है स्पुतनिक नाम की जो यान है वह रूस के द्वारा भेजा गया था और हाल ही में जो कोरोना वैक्सीन भी बनाई गई है वह रूस के द्वारा स्पुतनिक के नाम से बनाई गई है, जिसे भारत खरीदेगा। दोस्तों इसके 10 करोड़ डोज भारत खरीदेगा रूस से। आपको बता दें रूस की आर डी I F और भारत की pharma company doctor Reddy's lab के साथ काम करेगी और ये 10 करोड़ जो डोज बनाया जाएगा वह भारत में ही बनाया जाएगा रूस की मदद से और इसे जो वैक्सीन है इसका नाम दिया गया है स्पुतनिक वी। दोस्तों बात आई है रूस की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है रूस की। आपको बता दें रूस एकमात्र देश है जो दो कॉन्टिनेंट में फैला है, यानी जो दो महाद्वीपों में फैला है। आपको बता दें यहाँ की राजधानी मॉस्को है, राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, प्रधानमंत्री हैं मिखाइल मुस्तिन और यहाँ की जो मुद्रा है वह रूसी रूबल है। तो आपको इतना रूस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? ओजोन लेयर कंजर्वेशन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो दोस्तों 16 सितंबर को ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया जाता है। दोस्तों वियना कन्वेंशन 1985 के द्वारा ओजोन परत का क्षरण रोकने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। सीएफसी जो सबसे ज्यादा कार्बन ओजोन को क्षरण करती थी उस पर भी रोक लगाई गई है। वियना कन्वेंशन दोस्तों 26 देशों के द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे 1985 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विमानन कंपनी ने विमान में वाईफाई की सुविधा प्रदान की है? तो यह है विस्तारा। विस्तारा विमानन कंपनी के द्वारा विमान में वाईफाई की सुविधा प्रदान की गई है। दोस्तों आपको बता दें दिल्ली से लंदन के बीच ये जो वाईफाई सुविधा प्रदान की गई है यह विमान दिल्ली से लंदन के बीच चलेगा। दोस्तों बात आई है विस्तारा विमानन कंपनी की, तो आपको विस्तारा के बारे में बता दें इसका जो फाउंडर यानी इसकी जो स्थापना की गई थी वह 2013 में की गई। जो पेरेंट कंपनी वह टाटा सन्स है। इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है और जो चेयरमैन है वह भास्कर भट्ट हैं। तो आपको इतना विस्तारा के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा ताजा रैंकिंग 2020 में पहला स्थान किसे दिया गया है? तो बेल्जियम को फीफा रैंकिंग 2020 में पहला स्थान दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें फीफा रैंकिंग में दूसरा स्थान फ्रांस को दिया गया है, जिसने वर्ल्ड कप 2019 जीता था। दोस्तों वर्ल्ड कप 2019, फीफा वर्ल्ड कप 2019 के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में जानते हैं जो आपके एग्जाम के लिए और आपके रिमेंबर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बता दें आपको इसका आयोजन यानी 2019 में फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन रूस में किया गया था, 2022 में इसका आयोजन कतर में किया जाएगा और 2026 में फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन यूएस, कनाडा और मैक्सिको में संयुक्त रूप से किया जाएगा। 2019 में जो जीता था, जिसने फीफा वर्ल्ड कप जीता था वह फ्रांस देश था और जो रनर अप रहा था वह क्रोएशिया था। तो इतना फैक्ट आपको वेल, फीफा वर्ल्ड कप 2019 के बारे में याद रखना है। और जो हाल ही में ताज़ा रैंकिंग आई है उसमें बेल्जियम पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोसी रेल सेतु का उद्घाटन किसने किया है? तो प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा कोसी रेल सेतु का उद्घाटन किया गया है। दोस्तों आपको बता दें यह ब्रिज 1.9 किलोमीटर लंबा है और इसे 516 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया है। बिहार के निर्मली और सरायगढ़ के बीच यह सेतु बनाया गया है और दोस्तों ये मोस्ट आईएमपी सेतु है, तो आपको इस सेतु के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की 11 से 20 सितंबर के बीच जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनके बारे में। ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो ये मेरी आईडी है, यहाँ पर मेल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ना चाहते हैं तो उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। इसके अलावा जो भी आपको क्वेरी होती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं, हम आपके कमेंट का आंसर जरूर करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।